लिए अभी नोटिफिकेशन कर रहा है फोर में जून एंड जुलाई मंत के लिए तो हम देख लेते हैं कौन-कौन से एक्जाम सब के होगा और उनकी डेट्स के तो सबसे पहले अगर हम बात करते हैं MTS की तो उसकी डेट होगी आपकी 2nd मही से लेके 19 मही तक फिर आपकी डेट है 13th of June से लेके 20th of June तक तो आपका कुछ बच्चों का पेपर इस शिफ्ट में रहेगा कुछ बच्चों का इन डेट में रहेगा देन आपका आत है SSC CPO की डेट जो की CPO मेंस है तो अगर हम बात करें इसका पेपर आपका पड़ेगा 2nd of May को आपके पास 30-32 दिन है तो बैस्ट ओफ लॉक फोर यूर CPO मेंस देन अगर हम बात करते हैं CHSL मेंस की जिसकी अभी हमने टियर वन दिये के खतम हुए है तो उसका एक्जाम है आपका 26 जून तो आपके पास अच्छा घासा टाइम है बताऊंगा आपके लिए तो आपके लिए उसके लिए प्रिपेर हो सकते हैं बज़े की बात क्या है यह जो एक्जाम है एक ही दिन में हो रहा है ना कि CGL मेंस की तरह चार दिन में जो कि हमारा तीन 2,3,6,7 मार्च को रहा था तो चार शिफ्ट हो जाती है तो उसमें नोर्मलाजेशन का फैक्टर आ जाता है बस आपको डरने की बात नहीं है CHSL में क्यो के अकोडिंग ही चल रहा है कुछ लेट आगे बीचे हुआ नहीं है सच देन आता आपका CGL का टीर वन 23 का उसकी डेट्स है 14 जुलाई से लेके 27 जुलाई तक टीर वन सबको पता है क्वालिफाइंग होता है बड़ हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि 60-75 दिन में यह आपका CGL में में कर दें जो की अक्टूबर में उन्होंने बोला था तो मेरे को लग भी रहा है अक्टूबर में वह आपका CGL में कर लेंगे रफली अरॉण 6-7 मन्थ लेफ्ट फोर यूर सीजियल में सो बैस्ट ओफ लग फॉर एस वैल तो अगर हम कलेंडर की बात कर ले एक बार जो उ कोना ने बोली है उसी टाइम के बीच में हो रहा है तो कुछ आगे पीछे है सच हो नहीं रहा है सो बैस्ट ओफ लग आप प्रिपेर करते रहे है और अगर आपको ऐसे ही न्यूज और नोटिफिकेशन चीए ऐसे सी रिलेटेड एक्जाम से तो आप चैनल को लाइक और सब सब्सक्राइब भी कर दीजीगा थैंक यू एंड हैव गूड देटु यू